Jammu Kashmir के पूर्व राज्यपाल Satyapal Malik पुलवामा हादसे को लेकर लगातार Modi Sarkar पर हमलावर हैं। एक बार फिर उन्होंने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि 2019 लोकसभा चुनाव सैनिकों की लाशों पर लड़ा गया और अगर इस मामले की जांच होती तो तत्कालीन गृह मंत्री को इस्तीफा देना पड़ता। और क्या कुछ कहा है Satyapal Malik ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। Jammu kashmir के पूर्व राज्यपाल Satyapal Malik ने दावा किया है कि अगर पुलवामा में सैनिकों के शहीद होने की घटना की जांच हुई होती तो तत्कालीन गृह मंत्री को इस्तीफा देना पड़ता। मलिक ने आरोप लगाया कि पुलवामा मामले में मुझे चुप रहने के लिए कहा गया था। उन्होंने कहा, पुलवामा मामले की जांच नहीं हुई और अगर जांच हुई होती तो तत्कालीन गृह मंत्री को इस्तीफा देना पड़ता और कई अधिकारी जेल में होते। इन लोगों ने जांच नहीं कराई। Satyapal Malik ने यह भी आरोप लगाया कि चुनाव सैनिकों की शहादत पर लड़ा गया था। Jammu kashmir के पुलवामा में 14 फरवरी 2019 को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के काफिले पर हुए आतंकी हमले में 40 जवान शहीद हो गए थे। मलिक ने पुलवामा आतंकवादी हमले का जिक्र करते हुए कहा, अगर जांच की गई होती तो गृहमंत्री राजनाथ सिंह को इस्तीफा देना पड़ता। अलवर जिले के बानसूर कस्बे के फतेहपुर गांव में एक कार्यक्रम में शामिल होने आए मलिक ने रविवार को कहा कि लोकसभा चुनाव 2019 हमारी सैनिकों की शहादत पर लड़ा गया और कोई जांच नहीं की गई। अगर जांच होती तो गृहमंत्री को इस्तीफा देना पड़ता, कई अधिकारियों को जेल जाना पड़ता और बड़ा विवाद होता। मलिक ने कहा कि उन्होंने घटना की जानकारी पीएम मोदी को दी थी, लेकिन उन्हें चुप रहने को कहा गया था। मलिक ने कहा कि प्रधानमंत्री जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान में अपनी शूटिंग कर रहे थे। जब वो वहां से बाहर आए तो मुझे फोन आया। मैंने उनसे कहा कि हमारे सैनिक मारे गए हैं और वो हमारी गलती से मारे गए हैं, इसलिए उन्होंने मुझे चुप रहने के लिए कहा और इस पर बात नहीं करने के लिए कहा। वैसे पूर्व राज्यपाल मलिक Jammu kashmir से जुड़े मुद्दों के बारे में मुखर रहे हैं और तीन कृषि कानूनों के विरोध के दौरान किसानों के साथ खड़े थे। मलिक के इन आरोपों से आने वाले चुनावों में बीजेपी को गंभीर नतीजे भुगतने पड़ सकते हैं। तो वहीं इन आरोपों पर पीएम मोदी की खामोशी भी कई सवाल खड़े कर रही है। DB Live की रिपोर्ट।